नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? बिल्कुल बढ़िया है ना? अच्छा बच्चों, आज हम दसवीं कक्षा के एक पाठ के ओर आज ज्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, आज मैं आपको एक लेख के बारे में बताना चाहती हूँ। चलो बच्चों, इससे पहले हम एक क्रियाकलाप करेंगे। ये छोटा सा है मगर मजेदार है। बच्चों, यहाँ देखिए, यहाँ पे कौन है? शेर है, ये पंछी है। मुझे आप लोगों को ये बताना पड़ेगा कि शेर कहाँ रह और पंछी कहाँ रहती है। आप लोगों को पता है ना? बताओ मुझे। हाँ, आपने ठीक कहा बच्चों, गुफा में रहता है। और पंछी, पंछी तो उड़ती रहती है ना, पंछी उड़ती है। चलो बच्चों, पंछी कहाँ रहती है बताओ मुझे। ठीक कहा आपने, घोंसला। घोंसला। ಪಕ್ಷಿ ಎಲ್ಲಿರುತ್ತೆ ಮಕ್ಕಳೇ? ಗೂಡಿನಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತದೆ. ये देखो, चूहा और मधुमक्खियां। चूहा, चूहा विनायक या गजानन का वाहन है। सोचो बच्चों, चूहे कहाँ रहती है? ठीक कहा आपने, बिल में रहती है। और मधुमक्खियां, मधुमक्खियां का अर्थ क्या है बच्चों? आपने सही कहा, ಜೇನು ಹುಳ. ಜೇನು ಹುಳ ಎಲ್ಲಿರುತ್ತೆ ಮಕ್ಕಳೇ? हाँ, छत्ता। ठीक कहा। चलो बच्चों, अब मुझे बताओ, मनुष्य, मनुष्य कहाँ रहता है? शेर जो जंगल का राजा है वो गुफा में रहता है, और चिड़िया जो उड़ती है वो घोंसलों में रात बिताती है। चूहा बिल में रहता है, मधुमक्खियां छत्ते पे रहते हैं। तो मनुष्य कहाँ रहता है? ये तो आसान है ना बच्चों, बताओ कहाँ रहता है? हाँ, आपने कहा ठीक कहा, कहाँ रहता है? मकान, घर, गृह। देखो बहुत सारे हैं, देखो मकान, ये सभी मकान है। मकान जो है उसे हम घर भी कहते हैं, गृह भी कहते हैं। मकान ये तो उर्दू शब्द है बच्चों। समझ में आया मैं किस पाठ के बारे में आपसे बात करने आई हूँ? ठीक कहा बच्चों आपने। तो आज हम कौन से पाठ पढ़ेंगे? आज हम दुनिया में पहला मकान, दुनिया में पहला मकान, इस लेख के बारे में ज्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, आमतौर पे आप लोगों को पता है सभी जीव जंतुओं में बुद्धिमान जंतु कौन है? मनुष्य है। मनुष्य हमेशा सोचता रहता है। आप भी सोचिए, आसमान है, आसमान में नीला रंग किसने भरा? हाँ, और आसमान में रात के समय जो तारे टिमटिमाते हैं ना, चमकते हैं ना, तो चमकना किसने दिया? आप लोगों को समझ में आया? इस सोचने की शक्ति जो है मनुष्य में ही है। तो ऐसे सोचो, पुराने जमाने में हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने कैसे सोचा होगा घर या मकान बनाने के बारे में। तो चलो बच्चों, आज हम इस लेख को कहानी के रूप में देखेंगे। इसके लेखिका है डॉक्टर विजया गुप्ता जी। पहले हम लेखिका का परिचय देखेंगे बच्चों। इनका जन्म 21 दिसंबर सन 1946 में हुआ था। उनकी उपाधि है लाइब्रेरी साइंस में स्नातकोत्तर तथा पीएचडी की उपाधि इन्हें मिली है बच्चों। और इनका कार्य क्षेत्र है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में हिंदी प्राध्यापक के रूप में काम करने के बाद गांधी नेशनल म्यूजियम तथा दिल्ली विश्वविद्यालय में लाइब्रेरियन का काम किया है। ವಿಜಯ್ ಗುಪ್ತಾರವರ ಬಗ್ಗೆ ಸಂಕ್ಷಿಪ್ತ ವಿವರಣೆ ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಇವರು ಇಪ್ಪತ್ತೊಂದು ಡಿಸೆಂಬರ್ ಸಾವಿರದ ಒಂಬೈನೂರ ನಲವತ್ತಾರರಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ್ರು. ಇವರು ಲೈಬ್ರರಿ ಸೈನ್ಸ್ ಹಾಗೆ ಎಂ ಎ ಮತ್ತು ಪಿ ಎಚ್ ಡಿ ಸಹ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಇವರು ಕುರುಕ್ಷೇತ್ರ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದಲ್ಲಿ ಹಿಂದಿ ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರಾಗಿ ಕೆಲಸವನ್ನು ನಿರ್ವಹಿಸಿದ್ರು. ಹಾಗೆ ಗಾಂಧಿ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಮ್ಯೂಸಿಯಂ, ದೆಹಲಿ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯ ಲೈಬ್ರರಿಯನ್ನಾಗಿಯೂ ಸಹ ಇವರು ಕಾರ್ಯವನ್ನ ನಿರ್ವಹಿಸಿದ್ದಾರೆ ಮಕ್ಕಳೇ. ಕೃತಿಯ हमारे बहादुर बच्चे, सूचना और प्रसारण मंत्रालय, दोस्ती किताबों से, बाल कहानी संग्रह, दुनिया में पहला मकान, टेलीफोन की मरम्मत, फीस की जिम्मेदारी, बुद्धिमान न्यायाधीश आदि इनकी कृतियां हैं बच्चों। अच्छा चलो बच्चों, इस पाठ से हम क्या सीखते हैं, इस पाठ का आशय क्या है देखेंगे आप। अनादिकाल से मानव पशु पक्षियों से अपने परिसर और वातावरण से कुछ ना कुछ सीखता आ रहा है। अनादिकाल का मतलब क्या है बच्चों? ಪುರಾನೆ ಜಮಾನೆ ಸೆ, ಹಿಂದಿನ ಕಾಲದಿಂದಲೂ ಮನುಷ್ಯ ಹೇಗೆ ಎಲ್ಲವನ್ನ ಕಲ್ತ? ಅವನ್ ಮೀನಿನ ತರ ಈಜ್ತಾನೆ, ಪಕ್ಷಿ ತರ ಆರ್ತಾನೆ. ಹಾಗೆ ಯಾವುದೇ ಪಶು ಪಕ್ಷಿಗಳಿಗೆ ನಮ್ಮ ಅಂತ ಮಾತನಾಡೋ ಶಕ್ತಿ ಇಲ್ಲ. ಹಾಗಿದ್ರೆ ಹೇಗ್ ಕಲ್ತ ಇದನ್ನೆಲ್ಲ? ಇದನ್ನ ಹೇಗ್ ಕಲ್ತ ಅಂತಂದ್ರೆ ವಾತಾವರಣದ ಸಹಾಯದಿಂದ ಅಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಅನೇಕ ಪಶು ಪಕ್ಷಿಗಳನ್ನ ಅವನೇನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಬರ್ತಾನೆ, ಅನುಕರಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಕಲಿತಾ ಬರ್ತಾನೆ. ಕುಚ್ ನಾ ಕುಚ್ ಸೀಖ್ತಾ ಆ ರಹಾ ಹೈ. देखो बच्चों, सभी पशु पक्षियों से, बहुत सारे पशु पक्षियों से हम सीखते हैं। चींटियों से गिरकर उठने का साहस सीखा है। चींटियों से, चींटी का मतलब क्या है बच्चों? ठीक कहा आपने, ಇರುವೆ. ಇರುವೆಯಿಂದ ನಾವ್ ಏನನ್ ಕಲ್ತಿದೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ? ಎಷ್ಟೇ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಬಂದ್ರೂ ನಾವೇನ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು, ಸೋಲನ್ನು ಒಪ್ಕೊಳ್ಬಾರ್ದು ಅಲ್ವಾ ಮಕ್ಕಳೇ? ಇರುವೆ ನೀವು ನೋಡಿರ್ತೀರ, ಗೂಡಿಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಅಥವಾ ಅದು ಮೇಲೆ ಹತ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಅನೇಕ ಬಾರಿ ಕೆಳಗಿಳಿಯತ್ತೆ, ಮತ್ತಿರ್ಗ ಮೇಲ್ ಹತ್ತತ್ತೆ. ಅದು ಹತ್ತವರೆಗೂ ಎಲ್ಲಾದ್ರೂ ನಿಲ್ಲತ್ತಾ? ಇಲ್ಲ. ಅದನ್ನೇ ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು, ಚೀಂಟಿಯೋं से गिरकर उठने का साहस सीखा है।
ಮುರ್ಗಿ ने उसे सुबह जल्दी उठने की सीख दी है. ಮುರ್ಗಿಯ ಬೆಳಗ್ಗೆ ಬೇಗ ಎದ್ದೋಳು ಅಂತ ಪಾಠವನ್ನು ಹೇಳ್ಕೊಟ್ಟಿರೋದು ಕೋಳಿಗಳು. ಪಶು ಪಕ್ಷಿयों की ಧ್ವನಿयों का अनुकरण एवं ಭಾಷಾ के ಸಮೃದ್ಧ ಬನಾನ. ಹಾಗಿದ್ರೆ ಭಾಷೆ ಹೆಂಗ್ ಬಂತು ಮಕ್ಕಳೇ? ನಾವು ಹುಟ್ಟತನ ಎಲ್ಲ ಕಲ್ತ್ಕೊಂಬರ್ತೀವ? ಇಲ್ಲ, ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಳಿಗೆ ಏನು ಗೊತ್ತಿರಲ್ಲ. ನಾವ್ ಯಾವ ಭಾಷೆನ ಮಾತಾಡ್ತೀವೋ ಆ ಮಕ್ಳು ಅದೇ ಭಾಷೆನ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ ಅಲ್ವಾ? ಹಾಗಿದ್ರೆ ಹೇಗೆ ಅಮ್ಮ ಅಮ್ಮ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ? ಆ ಅಮ್ಮ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಟ್ಟಾಗ ಮಗುನ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಆ ಮ ಅಮ್ಮ ಅನ್ನತ್ತೆ ಅಲ್ವಾ ಮಕ್ಳೇ? ಹಾಗಿದ್ರೆ ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಮ ಅಂತಂದು ನಾವ್ ಹೇಳ್ಕೊಟ್ರೆ ಮಗು ಮ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊತ್ತೆ, ಮ ಅಂತ ಹೇಳತ್ತೆ. ಮಾನವ್ ಕೋ ಸತತ್ ಪ್ರಯತ್ನಶೀಲ್ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೆ. ಯಾವಾಗ್ಲೂ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಬಾರ್ದು, ಏನಾದ್ರೂ ಒಂದು ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ಬೇಕು, ಏನಾದ್ರೂ ಕಲಿಬೇಕು. दूसरों की सहायता से मानव नवीन वस्तुओं को बनाना भी सीख सकता है। नवीन का मतलब क्या है बच्चों? नया। दूसरों की सहायता से, खुद अपने आप नहीं। कभी कभी अपने आप भी कर सकते हैं, मगर हमेशा क्या होता है, दूसरों की सहायता हम लेते हैं, किसी से विचार विमर्श करते हैं ना। हाँ, प्राणियों से भी मानव को सीख मिलती है। बहुत सारे प्राणी पक्षियों से हम बहुत कुछ सीख सके हैं ना। चलो बच्चों, अब इस लेख के बारे में देखेंगे। पहले इस लेख में आए हुए पात्रों का परिचय हम प्राप्त करेंगे बच्चों। इस लेख में प्रमुख दो पात्र है बच्चों। कौन कौन है? किंद्रू लालिम, किंचा लालिदा, दोनों दोस्त है। उसके आगे आते हैं हाथी। हाथी ಹಾತಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಕ್ಳೇ? ಆನೆ. ಸಾಂಪ್, ಬುಸ್ ಬುಸ್ ಅಂತ ಹೇಳೋದಲ್ಲ ಸಾಂಪ್. और भैंस, ಎಮ್ಮೆ, मछली, ये सब इस लेख में आए हुए प्रमुख पात्र है बच्चों। चलो बच्चों, अब हम आदर्श वाचन करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? अपनी किताब को खोलकर रखनी होगी और सुननी होगी. ಪುಸ್ತಕವನ್ನು ತೆಗೆದು ನೋಡ್ಕೊಳ್ತೀರಾ ಅಲ್ವಾ? ನಾ ಹೇಳೋದನ್ನ ಗಮನ ಇಟ್ಟು ಕೇಳಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿ. पूर्वोत्तर भारत में बसने वाले सिंगफो आदिवासियों में जो कहानी कही जाती है उसके अनुसार सबसे पहले आदमी को मकान बनाना बहुत से पशुओं ने सिखाया। उन दिनों आदमी गुफाओं में और पेड़ों के नीचे रहता था। उस समय किंद्रू लालिम और कीचा लालिदाम नामक दो दोस्तों ने तय किया कि मकान बनाएंगे। मुश्किल यह थी कि वे नहीं जानते थे कि मकान कैसे बनाए जाते हैं, इसलिए वे पशुओं से, किससे? पशुओं से पूछताछ करने के लिए किस ओर निकल पड़े बच्चों? पशुओं से पूछताछ करने के लिए जंगल की ओर चल पड़े। इस पाठ में आए हुए कुछ नए शब्दों का अर्थ समझेंगे। क्यों हम लोगों को नए शब्दों को समझना चाहिए? ಮಕ್ಕಳೇ, ಹೊಸ ಪದಗಳ ಅರ್ಥವನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಯಾಕೆ ನಾವು ಹೊಸ ಪದಗಳನ್ನ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಬೇಕು, ತಿಳ್ಕೊಳ್ಬೇಕು? ಇದರಿಂದ ನಮ್ಮ ಶಬ್ದ ಶಕ್ತಿ ಹೆಚ್ಚಾಗತ್ತೆ, ನಮ್ಮ ಶಬ್ದ ಭಂಡಾರ ಹೆಚ್ಚಾಗತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಹೊಸ ಶಬ್ದಗಳು ಅದರ ಅರ್ಥವನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. बच्चों, मकान, मकान का अर्थ है बच्चों घर या गृह। गृह जो है ये संस्कृत का शब्द है, हम हिंदी में इन तीनों का उपयोग करते हैं बच्चों। रत्ती, रत्ती का मतलब क्या है बच्चों? थोड़ा, ಸ್ವಲ್ಪ. ಅಮ್ಮ ಹೇಳ್ತಾರಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಊಟ ಮಾಡ್ಬಿಡು ಅಂತ. ಹಾ, खुद, खुद का मतलब क्या है? ಸ್ವಯಂ. हड्डी, हड्डी का मतलब क्या है बच्चों? ಬೋನ್ಸ್. ಬೋನ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಗೊತ್ತಲ್ವಾ ಏನು? ಮೂಳೆಗಳು. ಮೂಳೆಗಳನ್ನ ಹಡ್ಡಿ ಅಂತ ಕರಿತೇವೆ. ಮುಷ್ಕಿಲ್, ಮುಷ್ಕಿಲ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಕ್ಳೇ? ಕಷ್ಟ. ಕನ್ನಡದಲ್ಲೂ ಕಷ್ಟ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಹಿಂದಿಲಿ ಕಷ್ಟ ಅಂತ ಕರಿತೇವೆ. तय करना, तय करने का मतलब क्या है बच्चों? निश्चय करना। मजबूत, मजबूत का मतलब क्या है बच्चों? ದೃಢ, ದೃಢವಾದ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಲ್ಲ. गाड़ना, इस शब्द को जरा ध्यान से सुनिए बच्चों। गड्ढा खोदकर उसमें कोई वस्तु रखकर मिट्टी से ढकना, ಗಾಡನ ಅಂತಂದ್ರೆ ನೆಡೋದು. ಏನನ್ನ ನೆಡೋದು? ಗಡ್ಡ ಖೋದ್ಕರ್, ಗಡ್ಡ ಖೋದ್ನ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಕ್ಳೇ? ಭೂಮಿಯನ್ನ ಅಗೆದು ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಯಾವ್ದಾದ್ರು ಒಂದು ವಸ್ತುವನ್ನ ಹಾಕಿ ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಮಣ್ಣಿನಿಂದ ಮುಚ್ಚುವುದು ಗಾಡನ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಪತ್ಲಿ, ಪತ್ಲಿಗೆ ಮತ್ಲಬ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಬಚ್ಚೋ? ದುಬ್ಲಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಸಣ್ಣನೆ, ತೆಳುವಾದ. तालाब, तालाब का अर्थ है बच्चों सरोवर। किस्म का मतलब क्या है बच्चों? प्रकार, बांति, ढंग, दर्जा। तरीका, तरीका का अर्थ है बच्चों रीति, ढंग। गोले, गोले का मतलब क्या है बच्चों? वृत्त, गोलाकृति, राउंड शेप ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ। अब हम पाठ के प्रमुख अंश की ओर जाएंगे। पूर्वोत्तर भारत में बसने वाले सिंगफो आदिवासियों में जो कहानी कही जाती है उसके अनुसार सबसे पहले आदमी को मकान बनाना बहुत से पशुओं ने सिखाया। बच्चों, भारत के पूर्व और उत्तर के बीच का जो दिशा है उसे हम पूर्वोत्तर कहते हैं। पूर्वोत्तर भारत में बसने वाले, बसने का मतलब क्या है? रहने वाले सिंगफो नामक आदिवासी। आदिवासियों में एक कहानी प्रचलित है, उसके अनुसार मनुष्य को मकान बनाना पहले किसने सिखाया था? बहुत से पशुओं ने। सही कहा आपने बच्चों। ಮಕ್ಕಳೇ, ಆದಿವಾಸಿಗಳು ಅಂತಂದ್ರೆ ಯಾರು? ಹಿಂದಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಪೂರ್ವೋತ್ತರ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಸಿಂಗಫೋ ಎಂಬ ಆದಿವಾಸಿಗಳು ವಾಸವಾಗಿದ್ರು. ಅವರ ಅನುಸಾರ, ಅವರು ಹೇಳುವ ಜಾನಪದ ಕಥೆಯ ಅನುಸಾರವಾಗಿ ಪಶು ಪಕ್ಷಿಗಳಿಂದ ಮನುಷ್ಯ ಮನೆ ಕಟ್ಟೋದನ್ನ ಕಲಿತ ಅನ್ನೋದು. शायद हम लोग भी जानवरों की सहायता से, पशु पक्षियों की सहायता से ही हम लोगों ने मकान बनाना सीखा होगा ಅಲ್ವಾ ಮಕ್ಕಳೇ? ಖಂಡಿತ.
ये बिल्कुल सही होगा बच्चों। देखिए, उन दिनों आदमी गुफाओं में और पेड़ों के नीचे रहता था, आप लोगों को पता है। उस समय खिंद्रू लालिम और कीचा लालीदाम नामक दो दोस्तों ने तय किया कि वे मकान बनाएंगे। किसने तय किया बच्चों? सही कहा आपने, दोनों दोस्तों ने। कौन कौन? खिंद्रू लालिम और किंचा लालिदाम ने तय किया कि ಮಕಾನ್ बनाएंगे। ಅವರಿಬ್ರು ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಇಲ್ಲ ನಾವು ಮರದ ಕೆಳಗೆ ಗುಹೆಗಳಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಣಿಗಳ ತರ ಯಾಕೆ ವಾಸ ಮಾಡ್ಬೇಕು, ನಾವು ಇರೋದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಬೇರೆ ಒಂದು ಹೊಸ ಮನೆಯನ್ನ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಹಾಗಿದ್ರೆ ಮನೆನ ಹೆಂಗ್ ಕಟ್ಟೋದು? उन दोनों को तो पता नहीं था। ಅವ್ರಿಗೆ ಗೊತ್ತಿತ್ತಾ ಮನೆ ಕಟ್ಟೋದು ಪ್ರಾರಂಭದಲ್ಲಿ? नहीं, पता नहीं था। तो उन्होंने क्या सोचा? हाँ, मकान बनाने के लिए उन्होंने सोचा, तय किया कि वो मकान बनाएंगे। और किसके सहायता से मकान बनाएंगे? उस जमाने में हम लोग भी गुफाओं में रहते थे। ಆ ಕಾಲದಲ್ಲಿ, ಹಿಂದಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ, ಪ್ರಾಚೀನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಮನುಷ್ಯನು ಸಮೇತ ಗುಹೆಯಲ್ಲಿ ಮರದ ಕೆಳಗೆ ವಾಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ದ. ಹಾಗಿದ್ರೆ ನಾವು ಏನ್ ಮಾಡೋಣ, ಒಂದು ಮನೆಯನ್ನ ಕಟ್ಟೋಣ ಅಂತ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ಬೇಕಲ್ಲ, ಯಾರು ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ತಾರೆ? देखेंगे बच्चों। मुश्किल ये थी कि वे नहीं जानते थे कि मकान कैसे बनाया जाए, इसलिए वे पशुओं से पूछताछ करने के लिए जंगल की ओर चल पड़े। मुश्किल ये थी, देखिए उस जमाने में ऐसे लोग रहते थे, ऐसा हम समझ सकते हैं। तो उन्होंने किसकी सहायता लिया? पशु पक्षियों से सहायता लेने के लिए कहा गए वे जंगल की ओर चल पड़े। ಇಬ್ರು ಸ್ನೇಹಿತರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಮಕ್ಕಳೇ? ಹಾಗಿದ್ರೆ ಸಹಾಯ ಬೇಕಲ್ಲ, ಯಾರ್ ಸಹಾಯ ತಗೊಳ್ಬೇಕು? ಕಾಡಿನಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಪಶು ಪಕ್ಷಿಗಳ ಸಹಾಯವನ್ನ ಕೇಳೋಣ, ಅವರ ಸಲಹೆ ಸೂಚನೆಯ ಮೇಲೆ ನಾವು ಮನೆಯನ್ನ ಮಾಡೋಣ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಕಾಡಿನ ಕಡೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ. ಉನ್ಕಿ ಮುಲಾಕಾತ್ ಸಬ್ಸೆ ಪಹಲೆ ಕಿಸ್ಸೆ ಹುಯಿ ಬಚ್ಚೋ? हाथी से। हाँ ठीक कहा, हाथी गजराज। हाँ, उनकी मुलाकात सबसे पहले हाथी से हुई। दोनों दोस्तों ने हाथी को नमस्कार किया। ये तो हमारे संस्कार है बच्चों, किसी को देखेंगे तो हम नमस्कार करेंगे और ये हमारी संप्रदाय है, सभ्यता है। अगर हम किसी से सहायता मांगना चाहते हैं तो पहले हम लोगों को विनम्र होकर उनसे क्या करना पड़ेगा, ಯಾಚನಾ करनी पड़ेगी। ನಾವು ಯಾರ ಹತ್ರ ಆದರೂ ಸಹಾಯ ಕೇಳಕ್ ಹೋದಾಗ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಮೊದಲು ವಿನಮ್ರತೆ ಇರ್ಬೇಕು. ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ ನಮಸ್ತೆ, ನಿಮ್ಮಿಂದ ಒಂದು ಸಹಾಯ ಆಗ್ಬೇಕು, ಮಾಡ್ತೀರಾ ಅಂದಾಗ ಎಲ್ಲರೂ ಮಾಡ್ತಾರೆ. हाँ, उन्होंने किसको नमस्कार किया? हाथी को नमस्कार किया। फिर कहा, हाथी भाई, हाथी भाई, हम लोग क्या बनाना चाहते हैं? मकान बनाना चाहते हैं। आप क्या बता सकते हैं कि मकान कैसे बनाए जाते हैं? ಅವ್ರು ಕೇಳ್ತಾರೆ, ಹಾತಿ ಬಾಯಿ, ಬಾಯಿ ಅಂತಂದ್ರೇನು? ಅಣ್ಣ ಅಥವಾ ತಮ್ಮ. ಹಾತಿ ಬಾಯಿ ಅಂದ್ರೆ ಅಣ್ಣ. ಹಾತಿ ಬಾಯಿ, ಹಾತಿ ಬಾಯಿ, ಆನೆ ಅಣ್ಣ, ಆನೆ ಅಣ್ಣ, ನಮಗೊಂದು ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಏನು, ನಾವೊಂದು ಮನೇನ ಕಟ್ಟಬೇಕು ಅನ್ಕೊಂಡಿದೀವಿ, ಮನೇನ ಹೇಗೆ ಕಟ್ಟಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ ದಯವಿಟ್ಟು? ಹಾತಿ ಬೋಲ, ಇಸ್ಮೆ ಕ್ಯಾ ಕಠಿಣಾಯಿ ಹೇ? ಏನಪ್ಪ ಮಹಾ ಕಷ್ಟ ಇದ್ರಲ್ಲಿದೆ.
पेड़ों की लकड़ी के इतने मोटे मोटे मजबूत गोले काट लीजिए जितना मेरे पैर है. ನೋಡಿ ಅದ್ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಿದೆಯೇ, ಇಸ್ಮೆ ಕ್ಯಾ ಕಠಿಣ, ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಏನಪ್ಪ ಕಷ್ಟ? ಮರ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಮರದ ದೊಡ್ಡ ದೊಡ್ಡ ಮರದ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು? ಲಕಡಿಯ, ಲಕಡಿಯ ಅಂತಂದ್ರೆ ಸೌದೆ. ಜಿತನೆ ಮೇರೆ ಪೈರ್ ಹೇ, ಪೈರ್ ಕಾಲು, ನನ್ನ ಕಾಲಿನ ಆಕಾರದಷ್ಟು ಅಗಲವಾದಂತಹ ಗುಂಡಾದಂತಹ ಮರದ ಸೌದೆಗಳನ್ನ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತು. ದೋನೋ ದೋಸ್ತೋं ने आगे पूछा, इसके बाद क्या करना पड़ेगा? हाथी ने उत्तर दिया, हम्म, आगे की बात तो मैं नहीं जानता, मुझे रत्ती भर भी पता नहीं. दोनों दोस्तों ने आगे पूछा, ಮತ್ತೆ ಅವ್ರು ಕೇಳ್ತಾರೆ, ಆಮೇಲೆ ಏನ್ ಮಾಡೋದು? ನೀವು ಹೇಳಿದ್ರಿ ಸೌದೆ, ನನ್ನ ಕಾಲಿನ ಆಕೃತಿಯ ಅಷ್ಟು ದಪ್ಪವಾದಂತಹ ಮರದ ಸೌದೆಗಳನ್ನ ದಿಮ್ಮಿಗಳನ್ನ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರಿ, ಅದಾದ್ಮೇಲೆ ಹೇಗ್ ಕಟ್ಟೋದು? ಹ್ಮ್, ಆಮೇಲೆ ಆನೆ ಏನ್ ಹೇಳತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ಮುಜೆ ರತ್ತಿ ಬರ್ಬೀನ್ ಪತಾನೆ, ನಂಗೆ ಸ್ವಲ್ಪನೂ ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲಪ್ಪ. ಆ, ಆಮೇಲೆ ಏನ್ ಮಾಡೋದು? ದೋನೋ ದೋಸ್ತ್ ಆಗೆ ಬಡೆ और रास्ते में उन्हें कौन मिला? सांप मिला. सांप, ಹಾವು, ಹಾವು ಸಿಕ್ತು. ಹಾವು ಹತ್ರನೂ ಪ್ರಶ್ನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅದೇ ಪ್ರಶ್ನೆ ಮತ್ತೆ ಕೇಳ್ತಾರೆ. दोनों ने सांप को रोका. सांप तो जा रहा था, उन्हें रोका. उसे भी उन्होंने क्या किया? नमस्कार किया और उन्होंने कहा, सांप भाई, सांप भाई, हम लोग क्या बनाना चाहते हैं? घर बनाना चाहते हैं, आप बता सकते हैं कि कैसे बनाया जाए? हाथी ने हमको कहा कि उसके पैर जैसे मजबूत और मोटे लकड़ी के गोले पेड़ से काट दो, काट लो, उसे बस इतना ही मालूम है, आगे की बात वो नहीं जानता. ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಏನಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಆನೆ ನಮ್ಗೆ ಹೇಳ್ತು ಅದರ ಕಾಲಿನ ಆಕೃತಿಯ ದೊಡ್ಡ ದಿಮ್ಮಿಗಳನ್ನ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಂತ. ಅದಾದ್ಮೇಲೆ ಅವತ್ತಕ್ಕೂ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನಮಗ್ ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ತೀಯಾ ಅಂತ ಯಾರನ್ನ ಕೇಳಿದ್ರು? ಹಾವಿಗೆ. ಸಾಮ್ನೆ ಕಹಾ ऐसा करे कि लकड़ी ऐसी पतली और लंबी काटो. देखो यहाँ पे है ना, पतली और लंबी, ಸಣ್ಣ ಉದ್ದವಾದಂತಹ ಸೌದೆಗಳನ್ನ ಮರದಿಂದ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. दोनों दोस्तों ने पूछा, इसके बाद फिर क्या करेंगे? सामने कहा, आगे की बात नहीं जानता, मुझे भी रत्ती भर पता नहीं. ಹಾವು ಹೇಳ್ತೆ, ನನ್ನ ಹಾಗೆ ತೆಳುವಾದಂತಹ ಉದ್ದನೆಯ ಸೌದೆಗಳನ್ನ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಅದಾದ್ಮೇಲೆ ನಂಗೂ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. तो वे आगे किससे मिलते हैं? देखिए, दोनों दोस्त आगे बढ़े जंगल में, पहले हाथी से मिला, फिर सांप से, अब आगे जा रहे हैं, किससे मिलेंगे देखेंगे.
रास्ते में सड़क किनारे उन्हें एक भैंस खड़ी मिली। क्या खड़ी मिली? भैंस। भैंस ಅಂತಂದ್ರೆ ಎಮ್ಮೆ। सड़क के किनारे उन्हें भैंस मिली। भैंस का भैंसा मर गया था। देखिए, भैंस का भैंसा मर गया था। भैंस ಎಮ್ಮೆ। भैंसा जो है पुल्लिंग रूप है, स्त्रीलिंग भैंस, पुल्लिंग रूप है भैंसा। ಎಮ್ಮೆ, ಎಮ್ಮೆಯ ಪುಲ್ಲಿಂಗ ರೂಪ ಭೈಂಸ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ। वो मर गया था। मर गया का मतलब है सत हो गई। तो भैंसे का मांस दूसरे जानवर खा गए थे और उसके शरीर में जो ಮಾಂಸ है, ಮಾಂಸ का मतलब ನಿಮ್ಗೆಲ್ರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಮಾಂಸಖಂಡಗಳಿದೆಯಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳೇ, ನಮ್ಮ ಶರೀರದ ಒಳಗಡೆ ಏನಿದೆ? ಸ್ಕೆಲಿಟನ್, ಸ್ಕೆಲಿಟನ್ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರ, ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರದ ಮೇಲೆ ಏನಿದೆ? ಮಾಂಸ ಇದೆ. ಎಮ್ಮೆಯ ಮಾಂಸವನ್ನ ಬೇರೆ ಪಶು ಪಕ್ಷಿಗಳು ತಿನ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ವು. ಭೈಂಸ್ ಉಸಿ ಕೆ ಪಾಸ್ ಕಡಿ ದುಃಖ ಮನಾ ರಹಿತಿ. ದುಃಖ ಮನಾನ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಕ್ಳೇ? ದುಃಖ ಪಡ್ತಾ ಇತ್ತು, ನನ್ನ ಸಂಗಾತಿ ಸತ್ತೋಗ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ ಅಂತ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಬೇಜಾರ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ನಿಂತಿತ್ತು. दोनों दोस्त भैंस के सामने पहुंचे। कहाँ पहुंचे? भैंस के सामने पहुंचे। भैंस भैंसा, ये जो है उसकी अस्थि पंजर है। किसकी? भैंसा की अस्थि पंजर है। उसे नमस्कार किया। किसे नमस्कार किया? भैंस को। और बोले, भैंस बहन, भैंस बहन। बहन का मतलब क्या है बच्चों? हाँ, सहोदरी। भैंस बहन, भैंस बहन, हम लोग क्या बनाना चाहते हैं? मकान बनाना चाहते हैं। आप बता सकती है कि कैसे बनाया जाए? आती और सामने तो हम लोगों को थोड़ा बहुत उसका ज्ञान दिया और आगे की बात उन्हें भी पता नहीं है, आप हमारी सहायता करेंगे। तो भैंस ने क्या कहा? भैंस ने दोनों दोस्तों को अपने भैंसे का पंजर दिखाकर बोली। भैंसे का पंजर दिखाकर, ಪಂಜರ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಕ್ಳೇ? ತನ್ನ ಗಂಡನ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರವನ್ನ ತೋರಿಸಿ ಹೇಳ್ತು ಏನಂತ? जैसे इस पंजर में चार पैरों पर हड्डियां पड़ी है। जैसे इस पंजर में, ಈ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರವನ್ನ ಗಮನ ಇಟ್ಟು ನೋಡಿ, चार पैरों में कितने पैर होते हैं भैंस का? चार. ನಾಲ್ಕು ಕಾಲುಗಳನ್ನ ಗಮನ ಇಟ್ಟು ನೋಡಿ, ಅಡ್ಡಿಯ ಪಡಿ ಹೇ, ಮೂಳೆಗಳು ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿದೆ ನೋಡಿ. ಉಸಿ ತರ चार मोटे गोले जमीन में गाड़ कर उन पर पतली और लंबी लकड़ियों से पंजर का बना लो. ಇಲ್ಲಿದೆ ನೋಡಿ ಮಕ್ಕಳೇ, ಈ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರವನ್ನು ನೋಡಿದಿರಲ್ಲ, ಅದರ ನಾಲ್ಕು ಕಾಲುಗಳು ಹೇಗಿದೆಯೋ ಹಾಗೆ ದಪ್ಪನಾದಂತಹ ಮರದ ದಿಂಬುಗಳನ್ನ ಏನ್ ಮಾಡಿ ಸೌದೆಯನ್ನ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟು ಅದರ ಮೇಲೆ ಸಣ್ಣದಾದಂತಹ ಸೌದೆಗಳನ್ನ ಏನ್ ಮಾಡಿ ಜೋಡಿಸಿ, ಯಾವ ರೀತಿ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರ ಇದೆಯೋ ಆ ರೀತಿ ಜೋಡಿಸಿ पंजर बना लो। दोनों ने पूछा इसके बाद क्या करना है, तो इसका उत्तर भैंस ने क्या दिया? उसने भी कहा, आगे की बात तो मैं नहीं जानती, आगे की बात मुझे भी नहीं पता है। तब दोनों फिर से जंगल की ओर निकले और वहां पे उन्हें कौन मिली? हाँ, ये तो हमारी मछली रानी मिली। मछली तालाब में तैर रही थी। मछली के पास आकर उन दोनों दोस्तों ने पूछा, क्या पूछा? पहले ही से कहानी सब बता दिया। पहले हाथी से मिलकर उन्होंने क्या बातचीत की, सांप से मिलकर क्या बातचीत की, उसके बाद भैंस से भैंस से मिलकर क्या बातचीत हुई। अब उन्होंने मछली रानी से भी सहायता मांगी। तो मछली रानी क्या कहती है? मछली ने कहा, आप लोग जरा मेरी पीठ की पट्टियां ध्यान से देख लो, पीठ की पट्टियां ನನ್ನ ಬೆನ್ನಿನ ಮೇಲಿನ ಉಂಗುರಾಕೃತಿಯ ಈ ಪಟ್ಟಿಗಳನ್ನ ಗಮನ ಇಟ್ಟು ನೋಡಿ देख लो। फिर पेड़ों से बहुत सी पत्तियां तोड़ लो। पेड़ों से क्या तोड़ना है आपको? पत्तियां, ಎಲೆಗಳು। पत्तियों का अर्थ है ಎಲೆಗಳು। पत्तियां तोड़ लो। उन पत्तियों को छप्पर पर उसी तरह जमा दो जैसे पीठ पर पट्टियां है। छप्पर पर उसी तरह क्या करना है आपको? हाँ, आपने ठीक कहा, उसी तरह रखो जैसे मेरे पीठ पर पट्टियां है। हाँ, मछली की बात सुनकर दोस्तों को समझ में आया कि अब मकान कैसे बनाया जाए। तो वे खुशी खुशी कहाँ लौटे? हाँ, मकान बनाने के बारे में उन लोगों को पता चल गया। दोनों दोस्त खुशी खुशी लौट कर आए और एक जगह क्या बनाया? मकान बनाया। वो दुनिया में आदमी के हाथों में बना पहला मकान था। देखो बच्चों, दुनिया का पहला मकान किसने बनाया था? सिंगफो आदिवासियों के अनुसार दोनों दोस्त ने बनाया था। किसकी सहायता से? पशु पक्षियों की सहायता से, उनके विचारों के आधार पर बनाया गया ये था दुनिया का पहला मकान। कैसा लगा बच्चों ये लेख? बहुत सुंदर है ना? चलो बच्चों, अब आगे जाएंगे प्रश्नोत्तर के और एक वाक्य में उत्तर लिखिए। सिंगफो आदिवासी कहाँ रहते थे? सही कहा आपने, सिंगफो आदिवासी पूर्वोत्तर भारत में रहते। सबसे पहले आदमी को मकान बनाना किसने सिखाया था? शाबाश बच्चों, आपने ठीक कहा, बहुत से पशुओं ने सिखाया। दोस्तों की मुलाकात सबसे पहले किससे हुई? दोस्तों की मुलाकात सबसे पहले हाथी से हुई थी बच्चों। सब जानवरों की बातें सुनकर दोस्तों ने क्या बनाया? आपने ठीक कहा, सब जानवरों की बातें सुनकर दोस्तों ने एक जगह मकान बनाया। भैंस के पंजर से दोस्तों को क्या जानकारी मिली? ಎಮ್ಮೆಯ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರವನ್ನು ನೋಡಿದಂತಹ ಸ್ನೇಹಿತರಿಗೆ ಯಾವ ವಿಚಾರ ತಿಳಿತು? भैंस के पंजर से दोस्तों को ये जानकारी मिली कि जैसे इस पंजर में चार पैरों पर हड्डियां पड़ी है। ನಾಲ್ಕು ಕಾಲುಗಳ ಮೇಲೆ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಇರುವಂತಹ ಅಸ್ಥಿ ಪಂಜರದ ಮೂಳೆಗಳು ನಿಂತಿದೆಯೋ ಉಸಿ ತರ ಅದೇ ರೀತಿ मोटे गोले जमीन के गाड़ कर उन पर पतली और लंबी लकड़ियों को छप्पर का पंजर बना लेने की जानकारी मिली. ಯಾವ ರೀತಿ ಮನೆ ಕಟ್ಟು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಸರಳವಾಗಿ ಅರ್ಥ ಆಯಿತು. मछली ने दोस्तों के प्रश्न का क्या क्या जवाब दिया? मछली ने दोस्तों के प्रश्न का जवाब दिया, आप लोग जरा मेरी पीठ की हड्डियां ध्यान से देख लो, फिर पेड़ों से बहुत सी पत्तियां तोड़ लो और उन पत्तियों को छप्पर पर उसी तरह जमा दो। उसी तरह जमाने का मतलब है ಒಂದ್ರ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಜೋಡಿಸಿ ಅಂತ। जैसे मेरी पीठ पर क्या है, ಪಟ್ಟಿಯಾ है। ನನ್ನ ಬೆನ್ನಿನ ಮೇಲೆ ಯಾವ ರೀತಿ ಪಟ್ಟಿಗಳಿದೆಯಲ್ಲ ಆ, ಅದೇ ರೀತಿ ಆ ಚಪ್ಪರದ ಮೇಲೆ ಎಲೆಗಳನ್ನ ಒಂದಕ್ಕೆ ಇನ್ನೊಂದು ಹತ್ತಿರ ಹತ್ತಿರವಾಗಿ ಜೋಡಿಸ್ತಾ ಹೋಗಿ ಅಂತ ಸಲಹೆಯನ್ನ ಕೊಡುತ್ತು. चलो बच्चों, आप अनुरूपता के प्रश्न देखेंगे। हाथी जंगली जानवर है, तो भैंस, आजकल तो भैंस क्या कहाँ पर मिलती है हम लोगों को? गाँवों में मिलती है। ये तो पालतू जानवर है बच्चों, ठीक कहा। मछली कहाँ रहती है बच्चों? पानी में। मछली जल की रानी है ना, पानी में रहती है। तो सांप कहाँ रहता है? सांप के घर को हम क्या कहते हैं? ಬಿಲ್ ಯಾ ಬಾಂಬಿ ಅಂದ್ರೆ ಹುತ್ತಕ್ಕೆ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಹುತ್ತ ಅಥವಾ ಅದು ಬಿಲದಲ್ಲೂ ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಇರುತ್ತೆ. ಮಚ್ಲಿ, ಮಚ್ಲಿ ಕ್ಯಾ ಕರ್ ರಹಿ ಹೈ? ತೈರ್ತಿ ಹೈ. ತೋ ಸಾಂಪ್ ಕ್ಯಾ ಕರ್ತಾ ಹೈ? ರೇಂಗನ, ರೇಂಗನ ಅಂತಂದ್ರೆ ತೆವಳ್ತಾ ತೆವಳ್ತಾ ಹೋಗುತ್ತಲ್ಲ. हाथी सूंड, हाथी की विशेषता है सूंड। सूंड का मतलब क्या है बच्चों? हाँ, ಸೊಂಡಲು। तो भैंस का विशेषता क्या है? सींग। सींग का मतलब क्या है बच्चों? सींग ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನು? ಕೊಂಬು, ಎರಡು ಕೊಂಬಿರುತ್ತಲ್ಲ ಎಮ್ಮೆಗೆ। चलो बच्चों, आप जोड़ कर लिखना, ये तो आसान है। देखो, तालाब, हाथी, भैंस, पहला और सिंगफो। आप लोगों को उत्तर जल्दी जल्दी बताना है, ये तो आसान है ना। तालाब में कौन रहता है? ठीक कहा आपने, मछली। हाथी बताओ, सही कहा आपने, हाथी के पैर जैसे। भैंस, ठीक कहा, अड्डिया, भैंस की अड्डिया। पहला मकान। सिंगफो आदिवासी, सही कहा, शाबाश बच्चों।
अब देखिए अन्य वचन रूप, एक वचन बहुवचन। कहानी इस शब्द का अन्य वचन रूप क्या होगा बच्चों? सोचो, जल्दी से उत्तर दो। ಕಹಾನಿಯ, ठीक कहा बच्चों। ಗುಫಾ, ಗುಫಾ ಅಂತಂದ್ರೆ ಗುಹೆ. ಗುಹೆಯ ಬಹುವಚನ ರೂಪ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ ಮಕ್ಕಳೇ? गुफाएं, सही कहा आपने। पेड़, ಮರ, इसका अन्यवचन रूप क्या है? पेड़ ही रहेगा। ಪತ್ತಿ, ಪತ್ತಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಎಲೆ. ಎಲೆಗಳ ಬಹುವಚನ ರೂಪ ಯಾವುದು? ಪತ್ತಿಯ, सही कहा आपने। घर, ठीक कहा, घर ही रहेगा। अब देखिए बच्चों, पर्यायवाची शब्दों की ओर हम जाएंगे। पर्यायवाची समानार्थक दोनों एक ही है बच्चों। पहला शब्द कौन सा है? मकान। अभी मैंने आरंभ में ही बताई थी, मक-, मकान के लिए पर्यायवाची शब्द कौन सा है बच्चों? घर। और, और एक बताओ मुझे। गृह, ठीक कहा बच्चों। पेड़ के लिए ठीक कहा आपने, वृक्ष। और तरु, वो भी ठीक है। दोस्त, दोस्त के लिए बताओ बच्चों। मित्र, ठीक कहा। सखा भी हम कहते हैं, पर्यायवाची शब्द है वही। चलो बच्चों, अब आपकी बारी। आपके लिए मैं कुछ गृह कार्य दे रही हूँ। आपके लिए गृह कार्य दे रही हूँ, आपको लिख कर अपने अध्यापक को दिखाना पड़ेगा। ये तो सरल और आसान है बच्चों। पालतू और जंगली जानवरों की सूची तैयार कीजिए, तो आसान है। ಪಾಲ್ತು ಅಂತಂದ್ರೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸಾಕುವಂತಹ, ಜಂಗ್ಲಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಕಾಡಿನಲ್ಲಿ ವಾಸ ಮಾಡುವಂತಹ ಪ್ರಾಣಿಗಳ ಹೆಸರನ್ನು ಬರೆದು ಅದರ ಒಂದು ಸೂಚಿ. ಒಂದು ಕಡೆ ಪಾಲ್ತು ಜಾನುವಾರು ಹೆಸರು ಬರಬೇಕು, ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಜಂಗ್ಲಿ ಜಾನುವಾರು ಹೆಸರು ಬರೀಬೇಕು. सांप ने दोस्तों को क्या सुझाव दिया? तीसरा प्रश्न है, दुनिया में पहला मकान लेख का सारांश लिखिए। ये लेख आपको मैंने कहानी के रूप में सुनाई, उसका सारांश आपको अपने वाक्यों में लिखना पड़ेगा बच्चों। चलो बच्चों, कैसे लगा आपको दुनिया में पहला मकान? ये तो बहुत ज्ञानवर्धक कहानी है ना। उसी तरह आप लोगों को भी बहुत सारी कहानियों को सुनना होगा और पढ़ना भी होगा। अब मैं अगले कक्षा में आपसे मिलने की वादा करते हुए मैं हूँ आपकी अंबुजा, सरकारी हाई स्कूल उय्यंबಳ್ಳಿ, कनकपुरा तहसील, रामनगर जिला। धन्यवाद बच्चों, खुश रहिए।